मित्रों, आज मैं आपको बताने वाला हूं लाल किताब के सात ऐसे अचूक उपाय जिन्हें आजमा कर आप हमेशा निरोगी बने रहेंगे, या आपको किसी प्रकार का रोग है तो निश्चित ही वो रोग धीरे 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 दूर हो जाएगा। तो पहला उपाय, तांबे के एक लोटे में पानी भरकर उसे अपने सिरहाने रात को रखें। सुबह उठकर उस लोटे का पानी किसी कीकर के वृक्ष में डाल दें। यह उपाय आपको तिरालीस दिन तक करना है। दूसरा उपाय, एक नारियल लें और उसे अपने ऊपर से 21 बार बार वार लें। एंटी क्लॉक क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज आप उसे 21 बार वार लें। उसके बाद उस नारियल को आप किसी सुनसान स्थान पर ले जाकर जला दें या किसी पूजा स्थल पर ले जाकर होम कर दें। तीसरा उपाय, एक रोटी लें और उसे अपने ऊपर से 21 बार वार कर उसे किसी काले कुत्ते को खिला दें। यह उपाय आप तिरालीस दिन तक करें। चौथा उपाय, प्रतिदिन हनुमान चालीसा पढ़ें, हनुमान बहुक पढ़ें, तो इससे आपका जिसी जिससे आपका रोग धीरे धीरे दूर हो जाएगा। पांचवा उपाय, प्रतिदिन आप थोड़ा थोड़ा सुबह उठते से गुड़ खाएं। गुड़ देसी या शुद्ध होना चाहिए। आप तिरालीस दिन तक गुड़ खाएं, धीरे धीरे आपका जो भी रोग होगा वो दूर हो जाएगा। छठा उपाय, एक तांबे का सिक्का लें और उसे अपने सिरहाने रख लें। सुबह उठते ही उसे किसी बहते पानी में, नदी में बहा दें। यह उपाय आप कम से कम पांच बार करें। सातवां उपाय, एक कंबल लें, काला सफेद कंबल होना चाहिए, दो रंगी कंबल, एक ही कंबल जिसमें काला और सफेद दोनों रंग हो। उस कंबल को आप अपने ऊपर से 21 बार वारें और उसे किसी गरीब को दान कर दें। यह उपाय आपको सिर्फ एक ही बार करना है। धन्यवाद।